हेलो अब्रीवान, वेलकाम टू फार्मारोग्स यूटूब चैनल, फार्मारोग्स के यूटूब एज्जुकेस्टा चैनल में आपकास स्वागत है आज के वड़ी लेक्चर भी हम डेटेल में स्टेडी करेंगे अलग-अलग प्रकार के इंजेक्शन के बारे में कि जिसके अंदर हम सिखेंगे कि इंजेक्शन कितने प्रकार के होते हैं और किस तरह से ये इंजेक्शन को लगाया जाते हैं तो यहाँ पर आप देखो कि इंट्रोडक्शन में दिया गया है कि इंट्रावैनस इंजेक्शन होता है कि जो वेन में लगता है इंट्रा मस्कुलर मस्ल्स में लगा जाता है फिर सब कुटेनियस या फिर इंट्रा डर्मल इंजेक्शन जो स्कीन के हमारे लेयर्स होते हैं वहाँ पे लगा जाता है खास कर और इंट्रा कार्डियक जो है वह हमारे हार्ट के अंदर लगा जाता है फिर intra-articular injections होते हैं, intra-cerebral injections होता है, intra-artorial होता है, intra-cisternal, peridural, epidural और intra-thegel तो या सभी प्रकार के injections के बारे में हम सीखेंगे डिटेल में आज के lecture के अंदर तो expert lecture बायमर सर, assistant professor and founder of pharma rox, thank you for being pharma rox family, सीखें अलग-अलग बीमारियों के बारे में, उप्चार के बारे में, अलग-अलग प्रकार के दवायों के बारे में, injections के बारे में, medicine course में, pharma rox के अब पर, तो medicine course में आप सीख सकेंगे, अलग-अलग दवायों के बारे में, उनके basic use, उनके dose क्या होते है, side effect, warning contraindication, एक साल तक affordable price में, pharma rox के अब उपर, medicine course को join करने के लिए में, whatsapp करे, 9016312020 पर या फिर हमारी आपको download करे, तो आप समझते है, parentals के बारे में, कि जो injection, जो parental preparations के category में आते हैं, तो parental का मतलब आप सबसे पहले समझ लो, parental का मतलब होता है, कि outside of the intestine, मतलब कि ये ऐसे medications हम deliver करते हैं patients को, कि वो उसके intestine, या फिर उसके stomach, या फिर उसके gastrointestinal tract, जो है पूरा, उसमें ये medication नहीं है, because आप देखो, कि जो oral ही आप जो medications लेते हैं, tablet वगेरा, या फिर कोई syrup लेते हैं, suspense लेते हैं, तो जब आप oral ही देते हैं, तो वो आपकी isophagus के through stomach में जाता है, वहाँ से आगे intestine और पूरा जो हमारा gastrointestinal tract है, उसमें वो medication travel करती हैं, पर जो injections होते हैं, या फिर जो parentally जब medications दी जाते हैं, तो उसमें आप देखो, कि वो bypass effect थूरू जाती है, कि पेरा मतलब की outside और enteron मतलब की intestine, तो directly आपके systemic circulation में ये medication जाती है, जैसे कि ये injections जो वो vein में लगाया जाता है, muscles में लगाया जाता है, skin के अलगले layers में लगाया जाता है, और spinal cords के अंदर भी specialization के through ये medications को जो वो लगाई जाती है, तो parental मतलब के ऐसे medications या फिर इस तरह से दी गई कोई medications के वो directly आपके systemic circulation में पहुचती है, और वो gastrointestinal tract जो है हमारा या फिर elementary जो कैनल है, उसको avoid करके आपके body के अलग-अलग cell, tissues और organ system तक ये medications पहुचती है, तो parental preparations जो होती है, वो sterile होती है, वो solution होते है, suspension होते है, या फिर aqueous या फिर oily vehicles में होते हैं, कि आप खास कर देखो, कि injections के साथ WFI दिया होता है, कि जिसको कहा जाता है water for injection, तो खास कर बहुत सार इंजेक्शन जो वो water में बनाया जाते है, sterile water में, और कुछ oily vehicles के अंदर भी ये injections को बनाया जाता है, तो injection सबसे पहले जानना चाहिए कि क्यों दिये जाते हैं, because tablet के आपके पास option है, syrup के option है, पर कई बार ऐसी condition होती है, कि patient जो वो swallow नहीं कर पाता medication को, उसको nausea vomiting हो रही है, उल्टी हो रही है, बहुत ज़द है, तो उस वक्त वो orally medications नहीं ले पाएग या फिर केसी दूसरी तरीके से orally medication नहीं ले पाएगा, तो उस वक्त बेस्ट option रहता है, कि आप उसको injection से medication रहे, कि IV-drift या फिर intramuscular या फिर बहुत सरे जो अलग-अलग injections के type A, उस के थरू ले सकते हैं, तो benefits क्या है, उस तरह से injections लेने से, तो जो अभी हमने देखा कि patient ऐसी विमारी में है, कि वो समझे कि tablet नहीं खापाता, तो उस वक्त डायरेक्ली वो ले सकता है, फिर दूसरी condition कि medication जो बहुती fast action देती है, कि जब आप वेन में देते हैं, तो वो medication जो tablet के compare में, उसकी effect भी आपको fast मिलती है, कि जो fast onset of action की जो बात कही जाती है, rapid onset of action की जो ब साथ ही कि अगर कोई patient oral ही नहीं खापाता medications तो उस वक्त injections के हमारा based option रहता है, तो primary हम समझेंगे intravenous, intramuscular, subcutaneous, intradermal and intracardiac and intrarterial के बारे में, तो intramuscular के बारे में ऐसा कहा जाता है कि medications जो वो directly हमारे muscles के अंदर पहुचा ही जाती है, muscle में यह injection जो दिया जाता है और उसके लिए जब injection लगाया जाता है तो जो angle होता है, वो 90 degree angle रखा जाता है, कि यह आपे समझों कि यह skin का layer है आपका और यह injection है, तो दोनों के बीच में जो है वो 90 degree angle जो है वो बनता है, उस तरह से लगाया जाता है, subcutaneous के हम बात करें तो वो 45 degree angle जब बनता है, तो इस angle से उसको inject किया जाता है, कि जो specially आपके जो subcutaneous layer होता है, skin का वहाँ पे medications deliver की जाती है, फिर intra-dermal जो injection होता है, वो खासकर 10 से लेकर 15 degree पे लगाया जाता है, कि जो आपके epidermis या फिर dermis का जो layer होता है, वहाँ पे medications को release करता है, और intravenous injection जो खासकर 25 degree से लगाया जाता है, कि जो आपके vein के अंदर medications को पहुचाती है, और वो काफी fast action देती है, तो उसके रहाँ दूसरे भी कुछ टाइप है, intra-cisternal है, peridural है, epidural, intra-articular, intra-cerebral और intra-thecal, वो भी हम आगे detail में सीखते हैं, तो intra-venous आप यहाँ पे जो आप देख रहे हैं, तो खासकर यह vein को target करता है, और यह जो needle होती है, वो directly आपके vein के अंदर जाती है, और वो 25 degree angle से उसको खासकर लगाया जाता है, कि जिससे directly जो आप IV set तयार करते हो, या फिर directly injection लगाते हैं, तो वो patient के vein के अंदर medications जो रिलीस होती है, और फिर वो blood stream के अंदर mix होके, पूरी body के अंदर वो दवाई जो है, वो फैलती है, तो उसके लिए specially IV set प्रॉपर लगाया जाता है, IV drip के लिए, तो यहाँ पे आपक सकते के catheter होता है, plastic tube होती है, और proper यह assembly जो है, वो setup की जाती है, जिससे patient को IV drip लगाया जाए, तो उसके अंदर आप देखो कि filter होता है, case होता है, cap होती है case के लिए, catheter होता है, फिर pre-lubricated needle भी होती है, तो उस तरह से proper expertise के साथ यह vein में injection लगाया जाता है, तो उसके लिए आप यहाँ पी जो आप देख रहे हैं, कि अलग-अलग size की जो needles यूज के जाती है, injection की like IV के लिए आप देखो तो 22 या फिर 20 gaze की needles यूज की जाती है, IM के लिए ये gaze number होते हैं, 20 से लेकर 24 तक की और subcutaneous के लिए 20 से लेकर 26 G तब के अलग-अलग gaze number वाली needles जो यूज की जात हैं, तो intra muscular के बारे में आप यहाँ पे देख रहे हैं, कि जो 90 degree जैसे already भी हमने सीखा था, कि ये injection directly आपके muscles के अंदर जा रहा है, ये वाला जो layer है, वो muscles का layer है, और ये जो angle बन रहा है, वो 90 degree बन रहा है, और medication जो हो थोड़ा slowly-slowly release की जाती है, खास कर aqueous injection सबसे ज्यादा ये उस किया जाते हैं, कि आपने देखा होगा, कि जो diclofenic का injection आता है, जो pain killer के तौर पे है, वो भी सबसे ज्यादा muscles में prefer किया जाता है, pain को रोकने के लिए, जो pain killer के तौर पे लगा जाता है, कि जिसके popular marketer formulation से जिसके dynapar वगेरा है, वो वे रान injection है, फिर subcutaneous injection कि जिसको SC injection का आ जाता है, जो हमारे skin का एक fatty layer होता है, यहाँ पे आप देखो, यह needle यहाँ तक पहुची है, तो यह हमारी subcutaneous tissue कही जाती है body की, और यह injection 45 degree angle से लगा जाता है, और यहाँ पे भी drug जो हो काफी fast absorb होती है, बर दियान यह रखना है कि यह muscles तक ना पहुचे, इसलिए angle ज 45 degree कर दिया जाता है, कि medications यह वो subcutaneous layer को ही, जो वहाँ पे medications release हो, कि और इसका example है insulin, कि जो insulin का injection खासकर लगा जाता है, वो subcutaneous injections के तोर पे ही लगा जाता है, तो proper expertise की इसमें भी जरुरत होती है, कि जो person subcutaneous injection लेता है, तो उसको train भी किया जाता है properly, और खासकर insulin के जो injection से वो यह route से लगाया जाते है, कि यहाँ पे आप देखो, यह जो skin का layer और यह आपके subcutaneous fat नीचे उसके नीचे muscle है, बड़ नीडल जो है वो सिर्फ यह area में पहुचती है, और थोड़ा सा आपको pinch करना होता है आपका bug, और वहाँ पे patient जो है वो subcutaneous injection, खुद भी क ofcutaneous injection ले सकते हैं, intra-dermal injection के बात करते हैं, intra-dermal जो skin के जो layer है जो dermis and epidermis का जो हम बाएते हैं, वहाँ पे यह injection कि जो intra-dermal का जो portion का आज़ता है, dermal के जो layers होते हैं, कि यह वाला आप देखो, कि epidermis और dermis की जहाँ पे vein भी होती है, पर सबसे उपर की और यह वाली जो ज पे collectivy का कोई test करना है तो उस वक्ष ये medications को वहाँ पे inject करने के लिए और वहाँ पे smear develop करने के लिए या फिर कोई sample आपको collect करना है तो उसके लिए ये injection जेवल लगाया जाता है फिर intra cardiac injection जो होता है वो specially हमारे heart के अंदर लगा जाते है heart के जो muscle तो यहाँ पर आप दोग को यह जो symbol किया गया है तो वो reason में properly experts के द्वारा यह injection जो वो आपके directly heart के muscles में ही लगा जाते है या फिर जो ventricles होते है heart के वहाँ पर यह injection को लगा जाता है especially emergencies जो होती है cardiac emergency उसमें यह medications लगा जाते है और needle जो हो insert की जाती है पेरा sternally जो हमारा left side का fourth and fifth intercoastal space होती है कि यहाँ पे जो symbol से दिखाया गया है वहाँ पे जो हो proper यह injection experts के देरा लगा जाती है और इसका एक example है epinephrine का injection कि जब किसी को cardiac arrest आता है heart attack के जो complications आते है तो उस वक जो emergency में यह injection जो पेसंट को जो लगा जाता है epinephrine वगेरा का तो वो एक intracardiac injection का option यह directly आपके cardiac muscles के अंदर यह लगता है और उसके लिए हम बात करें तो needle जो हो 1.5 inch की खास कर रहती है और उसका जो gaze number होता है 18 या फिर 22 gaze number की needles जो वो इसमें use की जाती है फिर बात आती है intra arterial injection खास यहाँ पे अच्छे से आप read करो arterial मतलब की जो हमारी artery होती है कि blood vessels हमारे दो तारीके की है एक होती है vein और दुसरा artery तो जो vein में injection लगाया जाता है उसको हम intravenous कहते हैं उसी तरह से जो arteries में injection लगाया जाता है उसको intra arterial कहा जाता है तो यह injection खास कर जो vasodilator drug होते हैं समझे के vasodilator spasms के जो problem है उसके दोरान directly लगाया जाता है या फिर thrombolaitic drugs जो होती है embolism के इलाज में जो हो लगाया जाती है तो बहुत सरे अलग-अलग जो chemotherapy के दोरान या फिर बहुत सरे अलग-अलग ऐसे कुछ emergency condition और बहुत rare condition में यह injection जो है वो लगाया जाता है अब बात आती है इंट्रा थीकल injection की थीकल का person मतलब की आपका spinal cord का जो reason होता है वहाँ पे यह injections लगाया जाते हैं कि spinal cord के जो अलग-अलग reasons होते हैं वहाँ पे specially जो cerebrospinal fluid होता है और वहाँ पे यह injection specially जो anesthesia medication से या फिर chemotherapy के दरान जो medications लगानी होती है pain management के लिए जो medications लगानी होती है तो वो जो sub arachinoid जो space होती है कि जो cerebrospinal fluid जहाँ पे present होता है तो वहाँ पे यह injections जो patient को लगाया जाता है कि जो same space आपके brain के layers में भी होती है और same space आपके spinal cord में भी होती है तो वहाँ पे यह intrathecal injections लगाया जाते है फिर बात आती है intracisternal injection की तो यह injection जो वो first and second जो cervical nerve होती है वहाँ पे जो यह वो खासकर लगाया जाता है और जो sub arachinoid cistern का जो portion कहा जाता है हमारे brain के अंदर तो वहाँ पे proper expert जो वो intracisternal injections को लगाते है फिर epidural और peridural के हम बात करें तो epidural injection जो वो cervical, thoracic या फिर जो lumbar area होता है spinal cord का वहाँ पे steroids के जो injection होती है वो खासकर लगाया जाते है कि जो epidural space जो कहीं जाती है वहाँ पे यह लगाया जाते है कि जो specially temporary pain relief के लिए as well as surgeon को कम करने के लिए जो आपके spine area में हो रहा है spinal cord के area में तो उसको कम करने के लिए epidural injections होती है और वो भी proper experts के थ्रूही लगाया जाते है peridural के हम बात करें तो जो space होती है durameter and inner aspect of vertebra होता है वहाँ पे यह injection के यहाँ पे आप देखो यह durameter का बाग है और epidural space जो होती है paradural space जो वो यूज के जिते हैं अगर कोई patient के surgery है कोई operation करना है तो उससे पहले जो anesthesia medications जो use करनी होती है तो उसके लिए यह paradural injection जो experts लगाते हैं फिर intra-articular जो injection है कि जो आपके articular जो area होता है कि जो knee joint का जो area होता है वहाँ पे आप जो injections में देख जखते है कि जो specially जो हमारा knee joint होता है वहाँ पे जो joint pain का problem है arthritis की जो patients होते है तो उनके लिए यह injections लगा ज़ते हैं खासकर जो steroids दवाया होती है corticosteroids उनके यह injection या फिर local anesthetic hyaluronic anesthetic even जो botox injection आता है वह भी यहाँ पे जो पेसंस को लगा ज़ता है तो इसको knee injections भी का ज़ता है और बहुत सा रह लगले injection जैसे कि inflix semip जो injection एक monoclonal antibody है फिर botulinum neurotoxins जो होते है botox injection जो होता है वह भी यहाँ पे लगा ज़ता है platelet risk जो plasma होता है वो भी यहाँ पे लगा ज़ता है and high hyaluronic acid जैसे medications जो वो यह root से जो लगा ज़ते है कि जिसको हम कह सके कि आपके knee joint के अंदर कोई infection है और वहाँ पे कोई bimari है तो उसके लिए यह injection जो खास कर लगा ज़ता है जिसको intra-articular injection हम कहते है फिर बात आते है intra-cerebral injection तो brain का जो cerebral का जो प्रोल्शन होता है और जो cerebral verticals होते कि जहाँ पे खास कर cerebral spinal fluid होता है तो blood brain barrier जो होता है उसको bypass करने के लिए directly यह injections जो intra-cerebral जो reason होता है वहाँ पे जो यह medications लगा ज़ते कि जिसको ICV injections भी कहा ज़ते है तो यहाँ पे आप देख सकते है जो ventricular system जो होती है spinal cord का यह region और यह जो color के हुआ portion आप देख सकते है light blue color तो यह region को हम खास कर कहते हैं intra-cerebral ventricular injections के जो space होती है या फिर cerebral ventricular कल्स के जो space होती है वहाँ पे यह injection खास कर लगाए जाते है फिर intra-cerebral injections के बारे में और detail में हम समझे तो खास कर यह medications जो अलग-अलग दवाईया, therapeutic, RNAs plasmid DNA, viral vectors के जो CNS disease या फिर mice models के अंदर भी यह medications को जो अलग-अलग research के तोर पे यूज की जाती है यह root से तो humans के अंदर भी specially ICV injection उसको कहा जाता है या फिर sometime ICVI कहा जाता है जिसका मतलब होता है intra-cerebro-ventricular injection आगे हम देखे तो intra-cerebral के अंदर तो specially cerebral जो spaces होती है human के अंदर जो neuro-degenerative disorders होते है या फिर जो SMA का जो problem होता है spinal muscular atrophy या फिर neuro-degenerative disorders में हम Alzheimer disease हम देखे कीमो थेरापी के दोरान भी कुछ medications को release करने के लिए ये injection जो है वो use किया जाता है तो ऐसे ही सिखे detail में medicine course में अलग-अलग दवायों के बारे में उनके dose के बारे में कौन से दवाया use होती है dose side effect warning एक साल तक affordable price में तो whatsapp करें 901631 2020 पे medicine course को join करने के लिए फिर हमारी app को download करें good luck and all the best